हाँ जी एवरीवन तो ये क्वेश्चन में जब भी किसी सेक्टर से सेक्टर क्या होता है? सर्कल का एक पार्ट जो सेंटर पे कोई ना कोई एंगल बना सकता है। जब भी एक सेक्टर से कोन फॉर्म होती है, उस सेक्टर की जो आर्क लेंथ होती है, वो हमारे कोन के बेस की सरकमफ्रेंस बनती है। ठीक है? और उस सेक्टर का जो रेडियस होता है, वो हमारे कोन का स्लांट हाइट बनता है। ये कॉन्सेप्ट आपके माइंड में बस जाना चाहिए। उस कोन का जो स्लांट हाइट होता है, वो सेक्टर का रेडियस ही होता है। ये बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई अच्छे से? ठीक है जी? ये बात समझ आई? अब आगे पढ़ते हैं एक बार। एक मिनट, एक सेकंड रुको, एक सेकंड एक सेकंड। हाँ जी।
Yes sir.
अब ये जो रेडियस है, ये हम निकालेंगे, जो नया रेडियस बनेगा। वो रेडियस कैसे निकालेंगे? ये सरकमफ्रेंस देखेंगे, ये सरकमफ्रेंस कहाँ से आएगी? ये सेक्टर की आर्क लेंथ है, ये सेक्टर की आर्क लेंथ निकलेगी two pi r theta. Theta क्या बेटा? 90। ये इस पूरे सर्कल का quadrant लिया ना हमने, तो सिर्फ उस quadrant से कोन बनाई है। टू पाई quadrant में सेंटर एंगल 90 डिग्री होता है, तो 90 अपॉन 360 यानी कि वन फोर्थ ही होता है पूरी सरकमफ्रेंस का वो। टू पाई रेडियस यहाँ पे क्या है? 28, ध्यान रखना। यहाँ पे रेडियस कितना है बोलो? 28 into one by four, two into twenty two by seven into twenty eight into one by four. तो जल्दी से बताओ ये कितना आया? 44। तो ये जो आर्क लेंथ है ये, ये 44 आ गई। और जब इससे कोन बनेगी ना, तो जब इससे कोन बनेगी तो उस कोन का जो सर्कुलर बेस होगा उसकी सरकमफ्रेंस भी 44 बनेगी। सरकमफ्रेंस ध्यान रखना। अब टू पाई आर रेडियस हमें निकालना है, आर डैश बोल देता हूं, नया रेडियस है। Two pi r dash is 44, ठीक है। तो आर डैश कितना आ गया? सेवन आ गया। आर डैश कितना आ गया बेटा? सेवन। उस कोन का रेडियस आपको सेवन पता लग गया। अब उस कोन का मुझे कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है। क्या होता है? पाई आर एल। रेडियस कितना आया? सेवन। और स्लांट हाइट कितनी थी? 28। बोलो, तो 22 इंटू ट्वेंटी एट करेंगे तो कितना आएगा
Sir six hundred and sixteen.
बेटा? अगर हाइट पूछी होती तो हाइट कैसे निकालते, पूछी तो नहीं हुई।
Slant height square minus radius square.
Radius square.
और अगर वॉल्यूम भी पूछा होता तो निकाल सकते थे आप। क्या होता है volume of cone? One by three.
Sir one by three pi r square h.
Radius भी आ चुका है और हाइट आप slant height square minus radius square के अंडर रूट से निकाल सकते थे। बोलो, कोई इश्यू हो तो बताइए यहाँ पे किसी भी बच्चे को। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या याद रखना भाई, जो सेक्टर का सेंट्रल एंगल होगा उसके अकॉर्डिंग आप अपनी ये आर्क लेंथ निकाल सकते हैं। Two pi r theta over three sixty. बोलो, तो अगर एंगल 45 डिग्री होता two pi r 45 over 360, one eighth हो जाता टू पाई आर का। अगर एंगल 30 डिग्री होता तो two pi r theta over 30 over 360 यानी कि वन ट्वेल्थ हो जाता टू पाई आर का। ये बात अच्छे से क्लियर है ना सबको? अब ये आपने कल के आना है अच्छे से।